Hey guys, welcome back to my channel तो जैसा कि आप लोग सब चानते हैं कि कोरोना वाइरस से बचने का नमबर वन प्रिकॉशन होता है मास्क को पहनना जब भी हम लोग बाहर जा रहे हैं हम लोग को मास्क पहनना बहुत ही जरूरी है तो ये मास्क जो पहनना है ये मास्क हम लोग कैसे पहनेंगे क्योंकि मास्क को सही तरीके से पहनना भी बहुत जरूरी होता है अगर आप लोग गलत वे में मास्क को पहन रहे तो उसमें इंफेक्शन बढ़ने का चांस जादा रहता है इसलिए मास्क को सही तरीके से पहनना और उसको फेकना, डिस्पोस करना बहुत ही ज़रूरी है तो मैं आज ये वीडियो में आपको सिखाऊंगी कि एक 3-ply mask जो 3-layer mask होता है, surgical mask होता है वो कैसे हम लोग पहनेंगे और कैसे उसको फेकना है और एक जो बहुत ही common problem होता है जो लोग चश्मा पहनते हैं उन लोग के लिए mask पहनने के बाद चश्मा foggy हो जाता है, चश्मा धुनला हो जाता है तो जो fogginess है, चश्मा का वो कैसे हम लोग हटा सकते, उसका भी मैं आपको ways इस वीडियो में दिखाऊंगी तो इसलिए जो लोग चश्मा पहनते हैं, उन लोगों के लिए भी easy होगा ये वीडियो अगर आप लोग देखेंगे, क्योंकि आप लोग को पता चल जाएगे कि कैसे आप लोग mask को पहनेंगे ता कि आप लोग का चश्मा foggy ना हो, धुनला ना हो वीडियो को end तक जरूर देखिएगा तो चलिए, वीडियो के तरफ बढ़ते हैं ऐसे आपको बोली कि मैं आपको 3-ply surgical mask को कैसे पहनना है, वो सिखाऊंगी तो ये होता है एक 3-ply surgical mask 3-ply mask क्यों बोलते हैं इसको, इसमें जो layers है, इसमें 3 layers है इसलिए इसको 3-ply mask बोलते हैं इसको आपको 6 घंटा यूज करना है, 6 घंटा यूज करने के बाद आपको इसको fake देना है तो सबसे पहले हम लोग पैचानेंगे कैसे कि कौन सा हम लोग बाहर के तरफ रखेंगे और कौन सा side हम लोग अंदर के तरफ रखेंगे इसका जो रंग है जो बाहर के तरफ रहेगा वो थोड़ा dark रहेगा उसका रंग थोड़ा जादा गाड़ा रहेगा और जो side हम लोग अपना face के तरफ रखेंगे वो side थोड़ा light color का होगा थोड़ा सा कम color है उसमें लेकिन हाँ कोई-कोई mask का company पे depend करता है कि कोई-कोई mask में दोनो side वो लोग same color का कर देते हैं तो इस mask में जैसे आप देख रहे हैं इसमें nose pin है तो ये जो एक metal strip रहता है ये हम लोग के नाग के उपर रहेगा तो इसमें आप लोग को समझ में आ जाएगा कि ये part हम लोग ऊपर नाग के तरफ रखेंगे तो हम लोग समझ गए कि ये जो part है ये बाहर के तरफ रहेगा क्योंकि ये थोड़ा dark in color है और ये side थोड़ा सा light in color है इसलिए हम लोग ये अंदर के side में रखेंगे और एक बे है जिसमें आप लोग समझ सकते है कि कौन सा side बाहर के तरफ रहेगा जब color almost same रहता है जिस mask में उस mask में आप लोग ऐसे पैचान सकते है mask में जो lines होता है आगे वो lines सही तरीका जो है पहनने का उसमें वो lines नीचे के तरफ direct करेगा देखिए ये lines नीचे के तरफ direct करेगा उल्टा side देखेंगे तो आपको समझ में आएगा देखिए ये उपर के तरफ direct कर रहा है तो ये गलत side है ये आपका बाहर के तरफ नहीं रहेगा ये आपका नाग के तरफ रहेगा तो इसमें आप देखिए उपर के तरफ जा रहा है और जैसे हम लोग इसको उल्टा करेंगे देखिए इसमें आपका lines जो है ये नीचे के तरफ जा रहा है तो ये और एक तरीका है जिसमें आप लोग समझ सकते हैं कि कौन सा साइड बाहर रहेगा और कौन सा साइड आपका नाग के तरफ में रहेगा तो जो lines है lines नीचे के तरफ जिस तरफ है वो side आपका बाहर के तरफ रहेगा और जिस side में lines आपका उपर जा रहा है वो side आपका face के तरफ रहेगा और एक वे है जो है ये your attachments है ये your attachments जहां से stitched है जिस side से stitched है जिस side से stitched है देखिए ये इस side से stitched है लेकिन opposite side में ये stitching नहीं है तो जिस side से ये stitched है वो side आपका नाग के तरफ रहेगा और जिस side bestiching नहीं है वो आपका बाहर के तरफ रहेगा तो यह आपका और एक तड़िका हो गया कि कैसे आप लोग समझेंगे कि कौन सा side आपका mask का नाख के तरफ रहेगा और कौन सा बाहर के तरफ तो mask को पहनने का जो जही तरीका होता है वो मैं आपको अभी दिखाऊंगी तो mask को पहनने से पहले हम लोग हाथ को अच्छे से soap से साबुन से साफ कर लेंगे या sanitizer से साफ कर लेंगे उसके बाद हम लोग mask को ear loop से पकड़ेंगे और ear loops से ही पहनेंगे यह हम लोग यह लूप से पहनी ए इसके बाद हम लोग को क्या करना है मास्क हमेशा बहुत ही टाइट होना चाहिए कहीं से आपके फेस में ज्यादा हुआ नहीं आना चाहिए तो इसके लिए आपको क्या करना है यह जो मेटल स्ट्रिप है इस मेटल स्ट्रिप को थोड़ा ऊपर करेंगे और इसको बहुत अच्छे से ऐसे करके प्रेस कर देंगे तो यह आपका नाख का शेप ले लिया है और यह आपका एकदम टाइट बैड गया है और जो नीचे वाला मैं किसी किसी को देखी हूं चिन को कवर करना चाहिए यह जो चिन है इस चिन को मास्क को कवर करना चाहिए किसी किसी का होता है मैं देखी हूं कि यह बहुत लूज हो जाता है तो यह अगर यह लूप किसी का फेस छोटा होता है तो यह लूप बहुत लूज हो जाता है तो उसको हम लोग कैसे टाइट क इसमें ये टाइट हो जाता है, देखिए मेरा ही इसमें ज्यादा टाइट हो गया, ऐसे करके आप लोग दोनों साइट कर सकते हैं, तो ये आपका एकदव परफेक्ट हो गया, आपका कहीं से भी कोई भी आपका एर नहीं जाएगा अंदर, लेकिन आप लोग को ये चीज ध्यान में रखना है, कि जब भी आप मास्क पहन के बाहर जा रहे हैं, आपको बार बार हाथ से ये एरिया में टच नहीं करना है, मैं और एक चीज देखी हूँ, करते हुए सबको, कोई अगर बात कर रहा है दूर से, और आपको जोर से बात करन है, तो बहुत एजी ली आप लोग मास्क को ऐसे पकड़के, ऐसे कर लेते हैं, बात करते हैं, बात करके, फिर से आप लोग ऐसे कहीं भी पकड़ लेते हैं, और ऐसे करके पहल लेते हैं, ये आपको नहीं करना है, ये गलत है, ये बहुत गलत है, इसमें आपको नुक्सान जादा होने वाला है, इसमें आपको infection होने का chances जादा रहता है, क्यों रहता है मैं आपको बताती हूं, आप जो ये touch कर रहे हैं यहाँ पे, mask का जो ये part है इसको touch करके आप लोग जो नीचे कर रहे हैं, इसमें आपके हाथ में viruses, bacteria जो है, वो सब आपके हाथ में आ गया है, मास को यहाँ पकड़ करके पहन लेते हैं, तो फिर से आप लोग टच कर रहे हैं उसी एरिया को जहां पे आपका bacteria और viruses है, इस एरिया को आपको टच नहीं करना है, तो ये चीज प्लीज अवोइड कीजिए, कि जब बात कर रहे हैं, मास को उतारना बार बार ये सही चीज न सिर्फ यहर जो लूप है उसी से पकड़के आपको खोलना है ऐसे, ऐसे आप मास को खोल लिए, आप सास ले लीजिए, थोड़ा सा और आपको फिर से पहनना है मास को सिर्फ यहर लूप को टच करके, तो 6 घंटा आपको पहनना है ये मास को 6 घंटा हो जाएगा, उसके और आप लोग मास्क को उतार लेंगे, मास्क को उतारने के बाद मैं देखी हूँ, बहुत लोग मास्क को ऐसे ही फेक देते हैं, कहीं भी फेक देते हैं, कि क्या, कोई-कोई डस्विन में भी फेकते हैं, लेकिन ऐसे आपको डस्विन में नहीं फेकना है मास्क को, क्योंकि इस में आपका bacteria, viruses या बहुत कुछ microbes इसमें है, तो इसमें आपको कैसे फेकना है, घर में कोई भी disinfectant, antiseptic, कुछ भी है, जैसे डेटॉल है, या कुछ भी है, या सानिटाइजर स्प्रे है, कुछ भी है, उसको लीजिए, लेके बाहर के तरफ जो पार्ट बाहर एक्स्पोस्ट था उस पार्ट में स्प्रे कीजिए, उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो कपड़ा का पार्ट है, ये कपड़ा का पार्ट में आपको कोई भी सीजर से या कुछ भी चीज से इसको काट देना है, एक कही भी आप कट लगा दीजिए, या फिर जो यर लूप है, इसको काट या फार दीजे दोनों साइट से, यह करने के बाद ही आपको इसको डिसपोस करना है डस्विन में, क्यूंकि इसमें जो वायरस बैक्टीरिया रहता है, उसको अगर आप लोग डिसिंफेक्ट करके नहीं फेकेंगे, तो उसके बाद वो डस्विन जो भी साफ करने वाला है उस वो वाइरस और वो बैक्टिरिया से इंफेक्शन हो सकता है। यू काट रहे है मास्क को ताकि वो next time कोई और उसको ड़स्विल से उठा के धो के फिर से बेच ना सके। किसी का ये कंप्लेंट रहता है कि चश्मा पहनने से उन लोग का जो मास्क है, मास्क पहनने के बाद चश्मा फॉगी हो जाता है, चश्मा धुंदला हो जाता है। लोगों के लिए मैं एक टिप बताऊंगी एक टिशू पेपर लेजिए टिशू पेपर को ऐसे फोल्ड करना है फोल्ड करने के बाद इसको हम लोग रखेंगे नोज का मेटलिक स्ट्रिप है उसके ऊपर हम लोग यह उसके ऊपर हम लोग ऐसा करके टिशू पेपर को रखेंग तो मैं मेरा यह चश्मा नहीं है, मम्मी का चश्मा है, मुझे सब धुनला दिख रहा है, तो मैं जस्ट आपको दिखाने के लिए यह पहनी हूँ, तो जैसा मैं आपको दिखाई कि यह ऐसे हम लोग इसमें टिशू पेपर को लगा लिए है, अब इसमें हम लोग इसको पहन ल जाता है वो स्पेस टिश्यू पेपर से फिल्ड हो जाता है और आपका चश्मा फॉगी नहीं होगा इसके बाद जिसमें इसको जल्दी से उतार ली तुकि मुझे कुछ नहीं दिख रहा है और एक वे है जो मैं आपको दिखाऊंगी आप लोग क्या कर सकते हैं इसमें आपका चश्मा में फॉगीनेस कम आएगा तो ये दो तरीका है जिसमें आप लोग अपना चश्मा में फॉगीनेस को कम कर सकते हैं मास को गलत तरीके से पहनेंगे तो वो आपके लिए और डेंजरस हो सकता है तो उसको सही तरीके से पहनें जैसे मैं आपको स्टेप्स दिखाई आपको जानना है कि कैसे हम लोग hand sanitizer बना सकते हैं तो वीडियो को जरूर देखेगा और बताइएगा जरूर कि कैसा लगा आपको वीडियो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजेगा वीडियो को शेर कीजेगा अपने दोस्तों के साथ और वीडियो में comment करके बोलिए कि कैसा लगा आपको वीडियो और कुछ अगर नया चीज आप लोग देखना चाहते हैं तो जरूर बोलिए बेल आइकेन को ज़रूर क्लिक कीजिगा थैंक यू सो मच मुझे सुनने के लिए सेफ रहे हैं आप लोग अच्छे से रहे हैं घर में रहे हैं थैंक यू सो मच पॉ लिस्निंग बाबाई